हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के दौसा समाचार में आपका स्वागत है। दौसा के bandikui green park colony में शादी के बाद नवविवाहिता का बड़ा ही मामला देखने को मिल रहा है। दरअसल जानकारी के अनुसार विवाहिता के पिता रामभोग निवासी फिरोजाबाद ने मामला दर्ज करवाया है कि उन्होंने अपनी बेटी सुलेखा वर्मा 26 वर्षीय का विवाह दो माह पहले 18 अप्रैल 2022 को रवि वर्मा निवासी green park colony bandikui dosa के साथ करवाया था। विवाह में करीब आठ लाख रुपए का खर्चा किया था, लेकिन जैसे ही विवाहिता ससुराल जाकर वापस अपने पीहर आई तो बेटी ने बताया कि पति, सास, ससुर और ननद दहेज के लिए संतुष्ट नहीं थे। दहेज के अलावा व्यापार के लिए तीन लाख रुपए भी मांग रहे हैं। उन्होंने बताया कि एक मई 2022 को उन्होंने अपनी बेटी को समझाकर ससुराल भेज दिया था, लेकिन 24 जून को ससुराल पक्ष ने दहेज प्रताड़ना के कारण इस घटना को अंजाम दिया है। इसी दौरान मृतका के भाई नीरज ने बताया कि 24 जून को उनकी बहन सुलेखा से दोपहर में परिवार के लोगों से मोबाइल पर ही बात हुई थी, जिसमें उसने कहा कि ससुराल के पक्ष दहेज के लिए विवाद कर रहे हैं, ऐसे में मुझे ले जाने आ जाओ, जिस पर परिवार के लोगों ने रविवार को ले जाने की बात कही, लेकिन इससे पहले ही शाम को उसने इस घटना को अंजाम दिया। घटना के बाद शनिवार को पुलिस ने पिता की रिपोर्ट के आधार पर मामला दर्ज करते हुए पीटी करवाकर परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। सो दोस्तों, ऐसी खबरें दिखाना आपको विचलित करना नहीं बल्कि सचेत करना है, ताकि समाज में घटित होने वाली घटनाओं से बचा जा सके। तो दोस्तों, प्रदेश भर की ऐसी खबरों की जानकारी के लिए बने रहिए चैनल के साथ। अगर चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।